Welcome to LearnTogether. मैं हूं संजना और हम लोग देख रहे हैं Bihar STET social science paper 1 को। तो हम लोग Geography यहाँ पर कवर कर रहे हैं और Geography में जो हमारा चैप्टर है ये है बिहार कृषि एवं वन संसाधन। इसके पहले के जो 50 क्वेश्चन है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से जा कर के आप लोग देख लेंगे। और ये उसका पार्ट 2 है, तो उसके आगे के क्वेश्चंस को हम लोग इसमें कवर करेंगे। तो आते हैं, देखते हैं हम लोग कि यहाँ पर हमारा जो क्वेश्चन है ये क्या बोल रहा है। तो क्वेश्चन जो हमारा है ये क्या बोल रहा है कि बिहार में 1 लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगरों की संख्या कितनी है। तो 1 लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगरों की संख्या जो है वो 19 है। Right answer option D. Bihar में लिंगानुपात कितना है? तो बिहार में लिंगानुपात 919 है। Right answer option B. 2001 की जनगणना के अनुसार बिहार में नगरों की संख्या कितनी है? तो बिहार में नगरों की जो संख्या है वो 130 है। Right answer is option C. अगला है बिहार झारखंड का विभाजन कब हुआ? तो बिहार झारखंड का जो विभाजन है वो 15 नवंबर 2000 का हुआ। Right answer option B. अगला देखेंगे यहाँ पर 1991 से 2001 के बीच बिहार की जनसंख्या में वृद्धि दर्ज की गई। तो कितनी वृद्धि दर्ज की गई है यहाँ पर? तो यहाँ वृद्धि है 28.43%। पटना के बाद सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो ये जो जिला है ये है Darbhanga. Right answer option A. पश्चिमी चंपारण का मुख्यालय कहाँ है? तो पश्चिमी चंपारण का जो मुख्यालय है वो बेतिया में है। Right answer option B. अगला देखेंगे बिहार का उत्तर दक्षिण विस्तार कितना किलोमीटर है? तो उत्तर दक्षिण विस्तार जो है ये कितना किलोमीटर है? तो 695 किलोमीटर है। Right answer option D. Bihar का पूरब से पश्चिम विस्तार कितना किलोमीटर है? तो पूरब से पश्चिम विस्तार जो है ये 483 है। Right answer option A. अगला देखेंगे बिहार बंगाल का विभाजन किस वर्ष किया गया था? तो बिहार बंगाल का जो विभाजन है वो उन्नीस सौ बिहार बंगाल का विभाजन जो है वो कब किया गया था? तो 1912 में किया गया था। Right answer is option C. अगला यहाँ पर देखेंगे पूर्वी बिहार का कौन सा हिस्सा अलग कर झारखंड बनाया गया था? तो पूर्वी बिहार का दक्षिणी क्षेत्र, क्षेत्र जो है वो अलग करके झारखंड बनाया गया था। Right answer option D. Bhojpur का मुख्यालय कहाँ पर है? तो भोजपुर का मुख्यालय आरा में है। Right answer option A. अगला है बंदूक बनाने का कारखाना कहाँ है? तो बंदूक बनाने का जो कारखाना है वो मुंगेर में है। Right answer option C. इनमें किस स्थान पर सीमेंट बनाने का कारखाना नहीं है? तो सीमेंट बनाने का कारखाना कहाँ नहीं है? तो कल्याणपुर में नहीं है। Right answer option D.
बिहार में कारखानों की कुल संख्या कितनी है? तो बिहार में कारखानों की कुल संख्या जो है एक हज़ार छः सौ तिहत्तर है। राइट आंसर ऑप्शन बी। अगला देखेंगे, इनमें कौन औद्योगिक केंद्र नहीं है? तो औद्योगिक केंद्र कौन सा नहीं है? सासाराम जो है ये औद्योगिक केंद्र नहीं है। राइट आंसर ऑप्शन डी। अगला देखेंगे, बिहार में रेलवे का एकमात्र मुख्यालय कहाँ पर है? तो रेलवे का जो एकमात्र मुख्यालय है वो कहाँ पर है? तो वो हाजीपुर में है। राइट आंसर ऑप्शन बी। तेल शोधक कारखाना कहाँ है? तो तेल शोधक कारखाना जो है ये बरौनी में है। राइट आंसर ऑप्शन बी। अगला देखेंगे, नवादा के दक्षिण भाग में कौन सा खनिज पाया जाता है? तो नवादा के दक्षिणी भाग में हेमाटाइट पाया जाता है। Right answer option A. Bihar के पास कितनी बिजली उत्पन्न करने की क्षमता है? तो बिहार के पास में चार पाँच सौ चौरासी मेगावाट बिजली उत्पन्न करने की क्षमता है। राइट आंसर ऑप्शन सी। अगला है, गंडक परियोजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो गंडक परियोजना का मुख्य उद्देश्य जो है वो सिंचाई करना है। Right answer option B. Next है, राज्य के किस क्षेत्र में थारू जनजाति रहती है? तो थारू जनजाति कहाँ पर रहती है? तो उत्तर पश्चिम में रहती है। राइट आंसर ऑप्शन डी। अगला, किस स्थान के निकट गंगा एक का एक दक्षिण की ओर मुड़ जाती है? तो गंगा एकाएक दक्षिण की ओर मुड़ती है राजमहल की पहाड़ी पर। Right answer is option D. Next, Ganga मैदान की मिट्टी की औसत गहराई क्या है? तो औसत गहराई इसकी कितनी है? तो 2000 से 3000 मीटर है। Right answer option B. Next है, तरबूज उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। तो तरबूज उत्पादन के लिए भागलपुर जो है ये प्रसिद्ध है। राइट आंसर ऑप्शन बी। अगला है, बिहार में वर्षा ऋतु कब होती है? तो बिहार में वर्षा ऋतु जो है वो जून से सितंबर तक होती है। राइट आंसर ऑप्शन ए। आगे देखेंगे, बिहार में वर्षा का सामान्य औसत क्या है? तो बिहार में वर्षा का जो सामान्य औसत है वो 120 सेंटीमीटर है। राइट आंसर ऑप्शन बी। अगला देखते हैं, बिहार की आकृति किस प्रकार की है? तो बिहार की जो आकृति है वो चतुर्भुजाकार है। Right answer option B. Bihar में हिमालय की कौन सी श्रेणी मिलती है? तो बिहार में हिमालय की शिवालिक श्रेणी मिलती है। राइट आंसर ऑप्शन डी। अगला है, बिहार के मैदानी भाग में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो बिहार के मैदानी भाग में हम लोग देखेंगे तो वाहित मिट्टी पाई जाती है। राइट आंसर ऑप्शन बी। अगला यहाँ पर है, बिहार में जल का उपयोग किस काम के लिए होता है? तो बिहार में जल का जो उपयोग है वो सिंचाई के लिए होता है। Right answer option A. Bihar की कितनी भूमि कृषि के अंतर्गत आती है? तो बिहार की तीन चौथाई भूमि जो है वो कृषि के अंतर्गत आती है। राइट आंसर ऑप्शन बी। अगला है, बिहार में मकई का सर्वप्रमुख उत्पादक क्षेत्र कौन सा है? तो मकई का सर्वप्रमुख उत्पादक क्षेत्र जो है वो कोसी तट है। राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला है, बिहार में धान का उत्पादकता कितनी है? तो बिहार में धान की जो उत्पादकता है वो रोहतास वो एक हज़ार दो सौ सैता एक हज़ार दो सौ सतासी किलोग्राम हेक्टेयर है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी।
बिहार ज़िले, यहाँ पर हम लोगों को देखना है कि बिहार ज़िले में कुल संख्या कितनी है, बिहार में ज़िलों की कुल संख्या कितनी है, तो ये है अड़तीस है। राइट आंसर ऑप्शन डी। अगला है सासाराम में किस जिला का मुख्यालय अवस्थित है? तो सासाराम में रोहतास जिला का मुख्यालय अवस्थित है। राइट आंसर ऑप्शन सी। अगला है सबसे कम वर्षा का जिला है, तो सबसे कम वर्षा का जो जिला है वो कौन सा है? बक्सर है। राइट आंसर ऑप्शन बी। कौन सी नदी बिहार का शोक कहलाती है? तो बिहार का शोक कहलाने वाली नदी कौन सी है? तो कोसी नदी है। राइट आंसर ऑप्शन सी। अगला है पटना के लखीसराय तक का निम्न क्षेत्र क्या कहलाता है? तो लखीसराय तक का जो निम्न क्षेत्र है वो जल्ला कहलाता है। राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला है इनमें कौन सी नदी सालों भर जल पूरित नहीं रहती? तो सालों भर जल पूरित कौन सी नहीं रहती है? तो चीर नदी जो है वो नहीं रहती है। Right answer option D. Bihar की कौन फसल साल भर तैयार होती है? तो कौन सी फसल है जो साल भर तैयार होती है? तो गन्ना। Right answer is option C. आगे देखेंगे बिहार में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं, तो बिहार में हम लोग देखते हैं तो पतझड़ वन पाए जाते हैं। राइट आंसर ऑप्शन सी। अगला है बिहार की फसल सघनता कितनी है? तो फसल सघनता बिहार में दो दशमलव जीरो छः है। Right answer is option D. आगे देखेंगे बिहार में बहुफसली भूमि का प्रतिशत कितना है? तो बहुफसली भूमि का जो प्रतिशत है वो बासठ दशमलव छः पाँच प्रतिशत है। राइट आंसर ऑप्शन बी। अगला है इनमें कौन रबी की फसल है? तो रबी की फसल इनमें से कौन है? तो जौ जो है ये रबी की फसल है। राइट आंसर ऑप्शन सी। आगे है बिहार में सिंचाई का सबसे प्रचलित साधन कौन सा है? तो सिंचाई का सबसे प्रचलित साधन जो है वो नलकूप है। Right answer option C. Kosi परियोजना में किस स्थान पर बराज बनाया गया? तो कोसी परियोजना में हम लोग देखेंगे हनुमान हनुमान नगर पर बराज बनाया गया है। राइट आंसर ऑप्शन बी। तो इसी प्रकार से हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल के साथ में बने रहे। वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। धन्यवाद।